आपको क्या लग रहा था इतने सस्ते प्राइस में, जैसे कि आपको जियो एयर फाइबर और नॉर्मल फाइबर राउटर कनेक्शन दो हज़ार ढाई हज़ार रुपये में मिल जाता है, क्या वो सैटेलाइट सर्विस में भी आपको मिल सकते हैं इतने सस्ते प्लान? रियली क्या सच में इतने एक्सपेंसिव होने वाले हैं Starlink के प्लान जो कि नॉर्मली आपको सैटेलाइट ब्रॉडबैंड सर्विस वो आपको प्रोवाइड करवाएगा। सबसे पहली दिक्कत आती है स्पीड, क्योंकि Starlink जो अभी आपको स्पीड प्रोवाइड करवाता है बहुत ज़्यादा वेरिएशन है। 5 Mbps से लेके ये 220 Mbps तक पहुंच जाता है। कितना डेटा यूज़ करने के लिए मिलता है तो आपको 1000 GB data वो यूज़ करने के लिए देता है। यहाँ पे जो सर्विस है वो सैटेलाइट ब्रॉडबैंड आपको देखने के लिए मिलती है, मतलब डायरेक्ट टू सैटेलाइट कनेक्टिविटी। और जो इसका इक्विपमेंट चार्ज है वो पाँच सौ निन्यानवे डॉलर से लेके ढाई हज़ार डॉलर तक के बीच में आपको देखने के लिए मिलता है, मतलब पचास हज़ार रुपये से लेके दो लाख अराउंड दस हज़ार रुपये के करीब। और ये स्टैंडर्ड डिवाइस और हायर परफॉर्मेंस डिवाइस होते हैं जिसपे कि वन जी पी एस की स्पीड मिल जाती है और स्टैंडर्ड डिवाइस पे आपको दो सौ ढाई सौ एम बी पी एस तक की ही स्पीड मिलती है। और जो इसका मंथली चार्ज है वो आपको नब्बे डॉलर से लेके ढाई सौ डॉलर के बीच में देखने के लिए मिलता है, मतलब सात हज़ार पाँच सौ रुपये से अराउंड बीस हज़ार सात सौ रुपये के अराउंड आपको देखने के लिए मिलता है। लेकिन ये सिर्फ स्टैंडर्ड प्लान है। जैसे ही आप हायर प्लान पे जाते हैं तो यहाँ पे जो मंथली चार्ज है वो आपको और ज़्यादा एक्सपेंसिव देखने के लिए मिलते हैं, जिसमें कि नब्बे डॉलर से स्टार्ट होता है और पाँच हज़ार डॉलर पर मंथ, मतलब आठ से डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर सकते हैं, अराउंड चार लाख रुपए के करीब ये देखने के लिए मिलते हैं। It's really so expensive. और ये जो मैं आपको प्राइस बता रहा हूँ वो प्योर यूएसए डॉलर में बता रहा हूँ। कोई भी चीज़ यूएसए डॉलर मतलब बात की जाए तो यूएसए से आती है या किसी भी अदर्स कंट्री से यूएसए टच करके आ रही है, मतलब कंपनी वहाँ की है, जैसे कि आईफोन चाइना में मैन्युफैक्चरिंग होता है, होता था, मतलब अब इंडिया में हो रहा है, तो पहले जो घूम के आती थी तो सेंट्रल गवर्नमेंट उस पर कस्टम ड्यूटी लेती थी, इस पर भी कस्टम ड्यूटी लेगी तो यहाँ पे ये और ज़्यादा महंगे हो सकते हैं डिवाइस। और तब आपको एक्स्ट्रा जीबी और एक्स्ट्रा मतलब डेटा चाहिए, जैसे कि हज़ार जीबी डेटा मेरे लिए कम है, लेकिन मुझे दो हज़ार जी बी या तीन हज़ार जी बी या छः हज़ार जी बी के मतलब डेटा प्लान लेने हैं तो वो और ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाते हैं। बट आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। Regular अपडेट के लिए एक चीज़ जरूर कहना चाहूँगा, जैसे कि आप मल्टीपल ओटीटी सब्सक्रिप्शन खरीदते हैं वो आपको बहुत ज़्यादा महंगे पड़ते हैं, बट डायरेक्टली हमारे सर्विस प्रोवाइडर है ओटीटी Sky Service Provider, जो कि आपको मल्टीपल ओटीटी सब्सक्रिप्शन बहुत ज़्यादा चीपेस्ट प्राइस में प्रोवाइड करवा देते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये सारे ओटीटी सब्सक्रिप्शन आप ही के नंबर पर एक्टिव होते हैं, तो वो आप मोबाइल पे यूज़ करें, लैपटॉप पे यूज़ करें और स्मार्ट टीवी पे यूज़ करें, तो यहाँ पे एक अच्छी क्वालिटी में आपको देखने के लिए मिल जाता है। बहुत ज़्यादा चीपेस्ट, मतलब जितने आप मंथली पैसे देते हैं नॉर्मली एक ओटीटी सब्सक्रिप्शन के लिए, तो वो आपको सिक्स मंथ और वन ईयर तक के मिल जाते हैं। तो इसलिए कहें तो बहुत ज़्यादा अच्छी सर्विस वो आपको प्रोवाइड करवाते हैं। ये डायरेक्टली आपको सर्विस WhatsApp पे प्रोवाइड करवाते हैं, तो यहाँ पे लिंक आ रहा है, वहाँ पे क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आप पहुँच जाएंगे, जिसपे कि आप एक बिग बेनिफिट ले सकते हैं मल्टीपल ओटीटी सब्सक्रिप्शन पे। वापस आते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको जो प्लान है वो एक्स्ट्रा कॉस्ट पे करनी होती है आपको, जिसमें कि आपको और ज़्यादा एक्सपेंसिव प्लान देखने के लिए मिल जाते हैं। मगर स्पीड तो मैक्सिमम सेम ही रहेगी, लेकिन जो आपका डेटा है वो ज़्यादा मिलने लगता है। वन टीबी से लेके ये सिक्स टीबी तक मूव ऑन हो जाता है। लेकिन इसमें भी एक चीज़ है कि आप तब नॉर्मल एक जगह स्टेबल यूज़ कर रहे हैं तब तो प्लान बहुत ज़्यादा मतलब सस्ते देखने के लिए मिलते हैं। जैसे ही आप इंटरनेशनल मूव करते हैं, मतलब डिवाइस को लेके कहीं भी मूव कर रहे हैं, तो वो और ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाते हैं प्लान, और उसमें डेटा भी आपको एक्सपेंसिव पे करना पड़ता है। मतलब यहाँ पे जो कॉस्ट है वो और ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाती है डिवाइस को लेके। और Starlink जल्दी अपनी कुछ नई सर्विस भी लॉन्च करने वाला है, जैसे कि अभी जो आपको वो सर्विस प्रोवाइड करवाता है वो सिर्फ satellite to directly point broadband, but वो जल्दी टेक्स्ट मैसेजिंग सर्विस, क्योंकि एप्पल भी कहीं ना कहीं Starlink के साथ टाई अप करेगा, जो कि अपने आईफोन 14 और 15 में वो डायरेक्टली सैटेलाइट कम्युनिकेशन प्रोवाइड करवा पाएगा, क्योंकि अभी जो है सिर्फ एक इमरजेंसी सिचुएशन में ही आप यूज़ कर सकते हैं, बट जल्दी वो नॉर्मल आने आ जाएंगे, जिसमें कि आप कहीं भी जाके मतलब एक लंबा तार वाला फ़ोन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप अपना आईफोन ही लेके जाएंगे तो डायरेक्टली वो कनेक्टिविटी ले लेगा। तो 2024 में मतलब इसी साल वो टेक्स्ट मैसेज सर्विस यूज मतलब स्टार्ट कर देगा, ऑल वर्ल्ड ग्लोबली वर्क पे करेगा, और Voice और डेटा और इंटरनेट ऑफ थिंग डिवाइस जो है वो 2025 तक, मतलब आपको जल्दी direct to satellite mobile service 2024 से स्टार्टिंग हो जाएगी, 25 में फाइनली। और आई मतलब बात की जाए तो इंटरनेट ऑफ थिंग डिवाइस जो है, जैसे कि स्मार्ट मीटर हो गई या कार हो गई, तो उनके अंदर भी इनबिल्ट आने लगेगी, तो ऐसे छतरी लगा के घूमने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वो कार के अंदर डायरेक्टली इंटरनेट एक्सेस कर पाएंगे। तो यहाँ पे ये भी अच्छी चीज़ है। लेकिन सैटेलाइट अपनी मतलब बात की जाए तो Starlink Satellite Broadband जो है वो एयरप्लेन के अंदर भी सर्विस प्रोवाइड करवाता है। मतलब आप पार्टिकुलर किसी प्लेन में लॉन्ग जर्नी करना है 16-17 घंटे की, तो वहाँ पे भी आप इंटरनेट प्लान ले सकते हैं, जिसमें कि हमें जो मैक्सिमम स्पीड देखने के लिए मिलती है वो 200 Mbps की देखने के लिए मिलती है। ये इनसाइड द प्लेन है, लेकिन ये वाईफाई कनेक्ट है और प्लेन जो है वो डायरेक्टली सैटेलाइट से कनेक्ट है। तो इस तरीके से घूम फिर के, और साथ में अपलोडिंग स्पीड भी आपको अच्छी देखने के लिए मिलती है। लेकिन वापस आते हैं ग्राउंड पे, ज़मीनी स्तर पे क्या आपको स्पीड देखने के लिए मिलती है कुछ जगह और कुछ प्लान पे आपको अच्छी स्पीड देखने के लिए मिलती है, लेकिन बहुत ज़्यादा ड्रॉप भी देखने के लिए मिलती है, बहुत ज़्यादा वेरिएशन रहता है स्पीड के अंदर सैटेलाइट कनेक्टिविटी की, क्योंकि वेदर कंडीशन पे। लेकिन अब जो सैटेलाइट लॉन्च की जा रही है, अब जो नई टेक्नोलॉजी है, उस पर आपको एक तो वेरिएशन कम देखने के लिए मिलता है, ऊपर से आपको हायर स्पीड, जैसे कि जियो की बात करें तो उसने जो क्लेम किया है वो वन जी बी पी एस तक का किया है। देखते हैं किस तरीके से कस्टमर्स को मिलती है स्पीड और क्या सच में वो इतनी हाई स्पीड कनेक्टिविटी लेके आ पाएगा। लेकिन Starlink के और नॉर्मली सैटेलाइट प्लान जो है वो आपको बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव देखने के लिए मिलने वाले हैं इंडिया में। देखते हैं जियो क्या अजूबा करता है, क्योंकि जियो से ज़्यादा उम्मीद है कि क्या वो चीपेस्ट प्राइस में लेके आता है और लेके आता है तो किस प्लान के हिसाब से जैसे ही लॉन्च होते हैं उसकी एक पार्टिकुलर वीडियो लेके आएंगे। लेकिन Starlink के आपको मेनली यूएसए में जो प्लान देखने के लिए मिलते हैं वो ये देखने के लिए मिलते हैं, वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है। देखते हैं इंडिया में किस तरीके से उतारता है, क्योंकि उम्मीद तो यही है जनवरी फरवरी तक आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। ये वीडियो आपको अच्छी लगे Regular अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।